सुप्रभात बच्चों, आज का हमारा विषय है हिंदी और आज हम हिंदी में पढ़ेंगे आह। कौन सा स्वर पढ़ेंगे? आह। और आह से क्या होता है? कुछ नहीं। आह से खाली, आह से कुछ नहीं। तो बच्चों, आइए अब हम यह जानते हैं अह को हम किस प्रकार से लिखते हैं। तो सबसे पहले बच्चों आपको बनाना है अ। क्या बनाना है? अ। सबसे पहले आप बनाएँगे अ। तो ये बन गया हमारा अ। अब हम उसके ऊपर एक स्लीपिंग लाइन बनाएँगे। और ये स्लीपिंग लाइन। अब हम एक इसमें दो डॉट्स बनाएँगे। अ में कुछ नहीं होता है और अह बनाने के लिए हमें दो डॉट्स लगाने होते हैं। जब आप ये दो डॉट्स लगा देंगे तो ये बन जाएगा अह। तो सबसे पहले आप अ बनाइए इस प्रकार से, फिर हम ये दो डॉट्स बनाएँगे ऐसे, और अब बन गया ये हमारा अह। आइए अब हम यह जानते हैं ब्लैंक कॉलम में कैसे लिखते हैं। तो बच्चों आपको इस ब्लू लाइन से शुरू करनी है। तो सबसे तो सबसे पहले आप अ बनाएँगे, ये बन गया हमारा अ, और फिर आप यहाँ पे दो डॉट्स लगा देंगे और ये बन गया अह। आइए एक बार और अभ्यास करते हैं। सबसे पहले आप अ बनाएँगे और फिर आप इसमें दो डॉट्स लगाएँगे इस प्रकार से। तो बच्चों ये बन गया अह। तो इस प्रकार से आपको अह लिखना है। सबसे पहले आप ट्रेस करेंगे और फिर आप इस ब्लैंक कॉलम पे लिखेंगे। तो बच्चों ये आपका होमवर्क है और यह आपका पेज नंबर थर्टी थ्री है।